गुट मॉर्निंग स्टुडेंट्स मैसलफ पंकर चंगोत्रा गौर्मन्सीनियर स्केंडी स्कूल दुरंखड पठानकोट प्यारे विद्यार्थियों आज जासीं एग्रिकल्चर विशे दे वारे कुछ जानकारी तोरना साजी करांगे एविशा लेवल टू दे विच असी अप्लाइड एग्रिकल्चर प्रैक्टिसेज बारे तोरना कुछ जानकारीयां साजीयां करांगे जिस विच असी फसल बीजन तो लहागे उस दी हार्वेस्टिंग तक जो जो भी परसेस होंदा है उस बारे जानकारी तोरना देवांगे आज जासीं इंट्रोड़क्शन टू अग्रिकल्चर इंडियन एकॉनमी पर्ट दी आर्थ बिवश्था बिच अग्रिकल्चर दा की रोल है इस बारे तोरना दसांगे फिर क्रॉप बारे तोरना जानकारी देवांगे कि क्रॉप्स की होंदियाने क्रॉपिंग पैटर्न्स बारे फिर आसी मिन्योर्स अते फटलाइजर बारे तोरना दसांगे फिर वक वक एग्रिकल्चर बारे पता होना चाहिए कि अग्रिकल्चर की कि यह जैसी गाल करिये ते आसी आम सोच देहां कि agriculture सिर्फ फसना तक ही सीमेत है पर ऐसा कुछ नहीं है agriculture नू जैसी वेखिये ता एक बहुत ही वास्ट बहुत ही बड़ा एक खेतर है agriculture is the science and art of cultivating plants and livestock एस दा मतलब है कि agriculture एक विज्ञान ते कला है फसना नू उगाउं दी ते फसना दे नाल नाल पशुपालन जा होर खेशती सहायकतन दे करंदी जड़ा agriculture word है एह लेटिन पाशा दे वर्ड तो लेया गया है जिस दा मतलब है एगरी मतलब लैंड आते culture दा मतलब cultivation it means कि पुमीदे किसे हिसे नू असी इस तरीके ना यूज करना है कि असी उथे किसे ना किसे फसल दी कोई काश्ट कर सकीए विद्यार्थियों contribution of states in production of major crops in India कि पार्त दी वखवख राज्यान दा production दे विच की की रोल है जिनके ऐसी जान देया कि पंजाब जा नौर्थन इंडिया दे विच कंक चोणना कमाद आदी फसलाओं गई हैं जान दी हन इस तो लावा पार्त दी दो त्याई पापुलेशन जेली है जन संख्या है ओ एग्रिकल्चर एक्टिविटी दे उते डिपेंड कर दी है पार्त विच आम तोड़ते नाजबली फसलाओं गई जान दी हन इस तो लावा फलां दे सबजियां दे पादन विच पार्त पूरे संसार विच दूजे नंबरते है इस इस तो लावा पार्त एग्रिकल्चर दे बने प्रड़क्ट्स नू दुनिया पार्ते देशां बीच एक्सपोर्ट भी करदा है विद्यार्थियों सब तो पहला असी इस चीज़ वक्ते आन देवांगे कि एग्रिकल्चर कम कि नहीं करदा है एग्रिकल्चर किया है कि इस बिच सब तो पहली जड़ी इनसान दी जिरूरत है फूड अते फाइबर दी उस नू है पूरा करदा है एक सोर्स ओफ इंकम है किसान वक्फख फसलां वीज़ के एत्थों पैसे कमा सकदा है एक एनिमल फॉर्ड दा भी एक सोर्स हैगा किसान अपनी फसल जो भी वीज़दा है उस नू मंडियां मिच वेच के पैसे कमांदा है तो उस नू एक एक स्ट्रा इंकम दा एक सोर्स बन जानदा है वाता वरंदे विच आते नेच्चुर रिसोर्स नू यूज करना सब तो बाद जड़ा है वो एक्रिकल्चर विच हुंदा है जिने की मिट्टी पाणी आदिदी वर्तों असी अग्रिकल्चर विच करी जनने हाँ जो दो पार्त अपने नेडले देशां विच जहां दुनिया दे किसे भी देश विच अपनिया वस्तवादा जेड़ियां की उसने अग्रिकल्चर तो प्रड्यूस केतिया है उन्नू बेचदा है तां वो एक फोरन एक्सचेंज दा जा फोरन इंकम दा एक साधन बन जान द है फसल कोई वी काश्ट वाला पोदा है जिसनू असी अपनियां मुडलियां लोड़ां जिवें की अनाज कपड़े पुश्वां दे चारे दवाईयां अते होर कमली उगाउने हां वो एक फसल है पार्त दे विच कई तरह दियां फसला जड़ियां उगईयां जान दिया हन जिसनू असी उना दे जिरोत दे हिसाब नल वन्द सक दे हां पार्त विच फूर्ड क्रॉप्स जिमें की कनक मक्की चोनना बाजरा दाला आदियो गईयां जान दिया हन क्याश क्रॉप्स दे विच चुगर केन, टोबाकू, कॉटन, जूट अते ओउलड सीड नू गिन दे हां प्लान्टेशन क्रॉप्स दे विच कॉफूफी, कोकनट, टी अते रबबा न्हू आ लिचन दे हां ते हउटी कल्चर क्रॉप्स देविच, फूट्स, वेज़डे Tur विद्यार्थियों सब तो पहला फूर्ड क्रॉप्स की हुँदियान। फूर्ड क्रॉप्स ओ फसला जिनन अनाजदे तोर्थे दालांदे तोर्थे असी वर्त देहां। इन फसलानों अपनी जिरूत मताबक यूज कर देहां। जिनने की कनक, मेज, राइस, मिलेट्स and पलसी जड़ियान आम तोर्थे पार्त विच जपनजाब विच उगईयें जांदि हन। Cash crop Cash crop दा मतलब है कि ओ फसला जिनानू किसान उगाउंदा है ते उसनू मंडियां विच जां मार्किट विच वेज के वद तो वद मुनाफा कमाउंदा है Cash means कि उसनू अपने वपारले वर्तदा है इस विच शुगर केन, तमाकू आते जूट आते होर कई फसला आ जान दियान Plantation crops Plantation crops दे विच आसी कॉफी, कोकोनट, रबबड, टी आदी नू यूज कर दे हां पार्त विच ए फसलां South India जा नौर्थिस दे विच विच गहें जान दियान Horticultural crops Horticulture crops दे विच आसी fruits, vegetables नू गिन दे हां Fruits आते vegetables दे बादन विच पार्त विच विच दूजे नंबर दे हां इस तोलाबा flowers आते होर, spices दे भी production area Horticulture crops दे विच कितने जान दियान विद्याथियों अगे है types of crops according to seasons कि आसी season दे मुताबक फसला नू किने बंड सकते हां Season दे मुताबक आसी फसला नू तिन हिस्स्यां विच या तिन तरादी फसला विच बंड सकते हां सब तो पहला है खरीफ crops रभी crops ते ज्याद crops खरीफ crops खरीफ फसला वो फसला हन जेडियां जून दे महिने विच बीजियां जान दिया हन अते अक्तूबर विच इना दी हार्वेस्टिंग यहो किती जान दी है इट मिन्स कि ए फसला नू असी घर्मियां दे विच बीज दे हां ते ए फसला अपने जीवन चक्कर दा ज्यादा समा जड़ा है वो ब्रसाता विच कट दिया हन ते अक्तूबर दे विच आसी इना फसला नू हार्वेस्ट कर लेने हां जिवें की राइस एड मेज रभी क्रोप्स विद्यार्थियों ओ फसला ने जिना नू असी नवंबर में इने विच बीज दे हां अते इना नू अप्रेल दे विच आसी कट लेने हां जिवें की वीट अते वारले ज्याद क्रोप्स विद्यार्थियों ओ फसला जिना नू असी एप्रेल तो लेके जून वीच आसी बीज दे हां ज्याँ कट दे हां ओ फसला ज्याद क्रोप्स हुन दियाने ज्याद क्रोप्स फसला आम तोर थे वाटर मेलन अते कुकंबर हां Crop Production Crop Production is a branch of agriculture that deals with growing crops for use as food and fiber विद्यार्थियों ज्यमें की सानुपता है की Agriculture एक बहुत वड़ा खेतर है जिस बिच अलग-अलग तरहां दियां branches ने जडियां हर तरहां दे प्यलुनल जोडियां हना क्रोप प्रडक्शन भी उससे तरह अग्रिकल्चर दीक ब्रांच है जड़ी फसलानों उगाउन तो लेके उना दी हार्वेस्टिंग तक सारा कम इस विच हुनदा है क्रोप प्रडक्शन दे विच आते मैनेजमेंट होना बहुत जुरूरी है विद्यार्थियों आज आज आसी modern आते traditional agriculture practices वारे कुछ गलना तोडना सांजियां करांगे modern practices दे विच आसी जिने आज दे technology दे जुग बिच अलग अलग technology वदिया seed वदिया machinery वदिया खादानी वर्तों कर दे हां कि उस वारे आसी तोडनाल जानकारी सांजी करांगे modern agriculture, modern farming means use of modern techniques and technology कि विद्यार्थियों modern farming की है, modern farming की है उस विच आसी modern techniques आते technology दा यूज कर दे हां जिमें heavy machinery हो गियां, वदिया खादा हो गियां, वदिया बीज हो गियां, वदियां द्वाईयां हो गियां ताकि सानु आसी बातों बातों मनाफ़ा कमा सकीए विद्यार्थियों जिमें तुसी देख सथी हो कि एथे जड़ी फसल दी हार्वेस्टिंग है, जड़ी कटाई है और एक कंबाइन हार्वेस्टर देनाल कीती जा रही है जो कि प्राने समय बीच इनसान की सीगा कि ओ अपनी manually त्रीके नाले नू करदा सी स्वाइग विद्यार्थियों इस विच बीच देनाल नाल आसी फटलाइजर भी अपने खेत विच फसल दे सक दे हां विद्यार्थियों इस विच तुसें देख सकते हो कि जड़ा फार्म विच इनसेक्टिसाइड जा पेस्टिसाइड दा सप्रे कीता जा रहा है और ट्रेक्टर दी सा इतनाल कीता जा रहा है यह टिकनिक आम तोड़ते उना खेतां विच वर्ती जान दी है जड़े बड़े लेबल दे किसान होंदे हन इस तो वलावा मोडर्न फार्मिंग दे बीच पॉली हाउस फार्मिंग भी आ जान दी है पॉली हाउस जी अपना गल करिये तो पॉली हाउस की है पॉली हाउस दा मेन मोटो एह है कि असी ओफ सीजन दे बीच फसलानू पैदा करना ओफ सीजन मीन्स कि गर्मिंग असी सर्दियां दी फसलानू पैदा करना तो सर्दियां बीच असी गर्मिंग दी फसलानू पैदा क लेगी इसलेई इसनों पॉली हाउस फार्मिंग केंदे हैं इस विच पॉली इथाइलिन प्लास्टिक आते जहां पॉली इथाइलिन फाइबर शीट्स ता इस्तेमाल किता जांदा है गर्मियान विच अंदर दे तापमानों ठंडा रखन लेई कूलिंग पैड्स आते कूलिं ट्राडिशनल और मतलव कि एंशियंट कि जो पॉली इसेट्स में तो आसी करदे आरेई Cohen क single कि उस्तेम decentralized अन्वीर करते हर और उनसाम अपने हथी करदा हुँ तुसी देख सकते हो कि ट्राइडिशनल फार्मिंग बीच जड़ी ट्रांस्प्लांटिंग जड़ी है ओ लेवर द्वारा हत्थानाल किती जान दी सी पर आज दे समय बीच ए ट्रांस्प्लांटिंग दा काम मशीनी हो गया है तो इना नूं आसी आम तोरते देख सकते हा इस बीच तुनी देख सकते हो कि वीडिंग जड़ी है ओ एक किसान अपने हत्थानाल कर रहा है विद्यार्थियों वीडिंग वीडिंग एक ऐसा पोदा है जड़ा साथे खेत विच उग जानदा है ते साधी फसल नूं खराब कर दा है तो उस नूं अपने खेत विच नुकसान है जड़ा ओ ना हो सके उस परसेस न अशी केने हैं वीडिंग हार्वेस्टिंग ड़न मैनुली तुसी देख सकते हो कि यह थे कुछ किसान जड़े हाव हार्वेस्टिंग कर रहे है तो आज कल कमबाइन हार्वेस्टिंग हों दिया है फ्रूट्स दे वीच भी ओ है और्गैनिक एंड सिंथेटिक फटलाइजर सब तो पहला दिमाग विचे कोश्चन आदा है कि पोदे नूँ जा मिटी नूँ फटलाइजर दी जाँ खादना दी लोड क्यों पैंदी है विद्यार्थी जी में तो नूँ पता है कि पोदा जड़ा मिटी विच उगदा है तो उस दियें जड़ां मिटी विचों पोश्चिक तत जड़े उसनू अपनी ग्रोथ वास्ते जाँ डिवेल्ट्मेंट वास्ते लोडिंदे हों दे हन ओ अपनी जड़ां रस्ते मिटी जड़ी हैं चैमिकली फैक्ट्रीज दे विच त्यार किती हैं जान दी हन ओर्गैनिक खादा जा मैनमेड खादा जा जिनों सी देशी खादा दे नानल प जान दे हन एक खादा विच सब तो इंपोर्टन खाद जड़ी आम तोर तहीं देख सकते हैं अपने करामिच भी फार्मजेर मनियोर जड़ी है जिसनों आसी देशी खाद भी कहने हन एसा डेकार दे वेस्ट गोहेतों काव यूरिनतों जां प्राली जां होर वेस्टे तो एह त्यार किती जान दी है उस तो बाद विद्यार्थियों कैमिकल फैलाइजर चैमिकल फैलाइजर ओ खादा ने जड़ियां फैक्टरियां विच आम तोर ते त्यार किती जान दी हान एक खादा पोश्टिक तत्ता नूँ पोदे नूँ परदान कर दी हान तो विद्यार्थियों जी आसी गाले करिये कि देशी खादा ते कैमिकल खादा जा जीने उपां सेंथाटी फटलाइजर कहनने हा इन दोना नूँ आसी बर्त दिया हां ते दोना विचे फार्क किया जीडियां देशी खादा ने ओँ जीन पजाव शक्ति नूँ बदां दिया ने पर एक खादा जीडियां ने पोश्टिक तत्तावन बड़े ही स्लोव तरीके नाल भूटे नूँ पजान दिया नूँ पर हों दियो पूरी कार दिन दिया विद्यार्थियो इस तो वादा सी अलग अलग तरह दे क्रोपिंग पैटरंस जेड़े पार्थ भीच जा पंजाब भीच बरते जान देहन उना वारे थोड़ नल गाल करांगे सब तो पहला की क्रोपिंग पैटर्न होंदा की है है कि अलग अलग तरह दे क्रोपिंग जा क्रोपिंग सिस्टम इंटर क्रोपिंग मिक्स क्रोपिंग नू असी यूज करना ताक की कि सान नू बात तो बात फैदा होए था हुम टाइप्स ऑप्रपिंग पार्थ वीच जडिया फसलान दाजब सब क्रोपिंग प्येटन डिया उक यह किंदि तरां दया है आम ते पंजाब विच जि態 देखी यह धिया कर्सक्राइब ब daylight क्रम तौन ये सब्ल अधाओ आध़ मौनकपिंग कितने सुदर है जिस विच आसी हर साल जमीन उत्तें एक गोव तरह लान की फासल नू उगान दे हां। इस तरह दे सिस्टम दा किसान आम तोर्त दे इस्तमाल करदा है। इस सिस्टम दी इस क्रॉपिंग सिस्टम दी सब तो बड़ी डिसेडवांटिज ए है कि जदो आसी हर साल एक ही फसल अपने खेत विच उगामांगे तो इस दा नुकसाने है कि फसल नू जमीन विचो पोश्टिक ततान दी लोड हूंदी है। उस दा नुकसाने है कि जिस पोश्टिक ततान दी फसल नू सब तो ज़्यादा लोड हूंदी है उस दी कमी जड़ी है उस मिटी विच आ जान दी है। इस करके इस तरह दे सिस्टम नू नहीं अपनाना चाहिए था। मल्टिपल क्रॉपिंग मल्टिपल क्रॉपिंग एकसी अग्रिकल्चर प्रैक्टिस है जिस विच आहीं अपने खेत विच दो या दो तो बद फसलां एक साल विच या दो साल विच लह सक दिया। मल्टिपल क्रॉपिंग जिड़ी है ओ एक एक्स्ट्रा सोर्स ओफ इंकम है किसाना ले। इस नल मिट्टी दी उपजाओ शक्ती बनी रहन दी है अते कुद्रत दे जिड़े संसादन असी अग्रिकल्चर बीच यूज कर दे हैं जिमें कि पानी मिट्टी आदी दी भी दूर सकते हैं सिक्वेंशल क्रॉपिंग इंटर क्रॉपिंग एंड मल्टि स्टॉरी क्रॉपिंग सिक्वेंशल क्रॉपिंग की हूं दिया है कि ग्रोइंग टू और मोर क्रॉप्स इन सीक्वेंश ऑं दा सेम फिल्ड इन फार्मिंग है कि आसीं दो यां दो तो बद फसलां जेड तेक इंसान नूँ एक एक्स्ट्रा सोर्स ओफ इंकम जडिया हो ओ इत्थों मिल दी है इस तरह दे क्रॉपिंग पैटरन वीचे असी एक फसल नूँ वड़के उस दे नाल ही बिल्कुल थोड़े समय वीचे दुजी फसल उगा सक दे हां इंटर क्रॉपिंग इंटर क्रॉपिंग की है कि असी अलग-अलग तरह दी फसला नूँ उगाना जिवें आसी गल करिये होटी कल्चे क्रॉप्स दी जदों आसी कोई भी बागल गाने है उस विचे की होंदा है कि जड़े प्लान टू प्लान डिस्टेंस से हो काफी ज़ादा होंदा है ते एक आम बागन बीच जो दो आसी पहली फसल लेनी होंदिया है ते चार तो पांच साल दा समा जड़ा हो लगी आंदा है उस समय दे बीचे किसान कोई भी सोर्स ओफ इंकम नहीं लब दा ते आसी इस तरीके दी वर्तों करके उत्थों इंकम ले सकते हैं कि में कि जड़ी जगा खाली है उस विच असी कोई भी छोटी क्रॉप फसल जब फॉर्डर क्रॉप जब आई टेबल उगा सकते हैं ताकि पांच साल तक इजड़ा किसान नो बद तो बद बेनिफिट उतों ले सकी है दूसरा इस दा फैदा है कि जगा खाली रहेगी तो उते कई त पैस्ट पैदा होनगे जड़ साडी फसल नो लुक्सान कर देहन इंटर क्रॉप जड़ी है जड़ी खाली यां कताराने जग खाली जगा हुंदी है उस विच कोई भी किसे भी तरह दी फसल उगा सक देहां गिद्यार्थियों अगे है मल्टी स्टोरी क्रॉपिंग मल्टी स जड़ी जड़ी फसल उगा सकते हैं जिवेंग तुसी इस पिच्चर विच देख सकते हो कि लार्ज ट्रीज उगे ने उस देना रसी मीडियम साइज दे ट्रीज भी जड़ी फसल ने उगाया ने फिर स्माल श्रब्स बाइन एंड जड़ियां वेजिटेबल्स ने जड़ी क्रोप रोटेशन की या कि असी हर साल वद तो वद फसल लेनियां तिप फसला नो असी जड़ा है उन्नो यूज करना है जिवें कि असी इस पिच्चर विच दे सकते हां कि पहले साल असी माल्ट अते बार ले नो उगामांगे दूजे सीजन दे बीच असी स्प्रिंग क्रोप रोटेशन दा फाइदा ये है कि इस नाल जड़ी है मिटी दी जवशक्ती बढ़े जांदी है दूजा जड़े इंसेक्ट पैस्ट जहां बीमारियां जड़ी साड़ी फसल नो नुकसान पहुंचांदी है उस दा खात्मा भी हो जांदा है मान लो कि जबें कोई फसल टाइम थे कोई हो दूजी फसल जाओ कोई हो अल्टरनेट फसल लगाओगे तो आटोमेटिकली की होएगा कि जड़े इंसेक्ट पैस्ट है जान डिजीज है वो उस टाइम दिविच वह अपना असर नहीं दिखान गया इस तो बाद है कि benefit of crop rotation की जड़े crop rotation जी कर देया एदे की की benefits है जिवें की तोनों में पहले दसेया कि जड़ा crop rotation नहीं फर्टिल्टी नूँ जा मिटी ती पुजाओ शक्ती नूँ बदा दिया ने उस तो बाद कि जड़िया तस्ट आते इंसेक्ट ने या डिजीज ने इह इस नूँ भी control कर दिया वीड्स नूँ नदीना नूँ रोक दिया ठीक है उस तो बाद जड़िया एए crop rotation है ए तो अड़ा जड़ा labor खर्चा है उस नूँ कटा दिया ने आते income दाएक source बन जान दिया ने विद्यार्थियों आसी अगे जड़िया सादिया फसला ने पार्थ बिजली उगाई जन दिया न उसनूँ अपनी utility दे साबना कि उसनूँ किस रूप बीच लेहरे न है उस बीच वंड सक दे हां जिमें की food crops त्याते cash crops food crops दे बीच आसी इनूँ cereals दे बीच, pulses दे बीच, spices दे बीच वंड सक दे हां cereals means की ओ फसला जिन वसी अनाज दे रूप बिच वर्त दे हां जिने rice, wheat, barley, mej, jowar, bajra pulses ने जिने दाला ग्राम, तुर, मूंग, मसूर, अधी जड़ी दालां सी आम तो अरते करां विच देख दे हां ओ की आएंदिया, pulses दे बीच आएंदिया, spices दे बीच आएंदिया, cardamon, pepper, ginger, chilis दे बीच आए जाएंदिया, cash crops विद्यार थी तो नमें दस्या खीगा की cash crops वो फसला ने जेडिया, cash लेई, या बपार लेई, सांजड़ा उगांदा ने इसनों असी चार पा गाम विच बंड सक देने जिने oilseed crops, fibers crops, plantation अधी other crops oilseed वो फसला जिननों तेल दे रूप विच असी यूज़ कर दे हां इस विच आए groundnut, sesame, mustard, linseed, custard and coconut जेडियाने और oilseed फसला विच आजयां देने उस तो बाद है fibers, fibers वो फसला जिननों असी रेशान दे रूप विच वर्त दे हां वो fibers दे विच आजयां दियाने, जिमें की cotton, जूट, silk, आदी, plantation विच टी, coffee, rubber एप फसला plantation crops विच आजयां दियाने इस तो लावा other crops दे विच जिस्तों किसान, cash जिसनों किसान वेपारी के रूप विच वर्त दा है ओ तबाकू अते शुगर के इनहां Cereals, Cereals विद्यार्थी तुनमें दस्या है कि ओ फसला जिसनों किसान अनाजाद रूप विच उगांदा है ओ सीरियल्स ने जिने वीट, बारले, मेज, ओड्स, मिलिट्स अधी विद्यार्थी में जैसी गाल करिए कि हर फसल नों अपना जीवन चकर पूरा करन लेई किसना किसे खास तापमान, किसे खास मिटी दी लोर पेंदियन है जैसी गाल करिए सीरियल्स दी ते वीट विच सानू जड़ा आसी देखिये कि जड़ा वीट है जांक कानक है ओ एक रभी सीजन दी क्रॉप है जैसी इन्हों खरीफ इंच उगामा गए जह गर्मी बेच उगामाँ गए नहीं होको दी खियोँ क्योंकि इसनों अपना जीवन चकर पूरा करन ली जो तापमान चाहिदा है ओ तापमान चाहिए ओ कंडिशन इन्हों गणी बेच नहीं मिल दी इस तो बार विद्यार्थे हो pulses pulses are very high in protein and fiber and are low in fat pulses की ने pulses दाला ने जड़ियां असी आम का रामी चे जाम अपनी daily diet दे भी चापा यूज कर दे हान जड़ियां pulses ने दाला ने ओ एक high protein food है जिसनों आसी यूज कर दे हान pulses की है कि pulses दियें जड़ियां आम तोरते ही वर्त दे है इसनों nitrogen fixing crops भी कहा जाना है क्यों के देने कि जड़ियां दाला हुंदी है ने एना दे जड़ियां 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 तेल दे रूप बिच वर्त देहां, for example, sunflower groundnut, sunflower groundnut ए फसलाँ, और इसा, गुजरात, महारास्ट बिच आमतोर्ते, बड़े-बड़े मानने ते वहीं जन दीहां, विद्यार्थियों, हुन असी, pulses आते, cereals दे बिच डिफरेंस किया है, इस बारे, तो अनुँ दसांगे, cereals अनाज, pulses किया है, दालाने, cereals जड़ी है, ओ ग्रास फैमिली नू बिलॉंग कर दिया, pulses जड़ी है, ओ एक लेग्यूम फैमिली नू बिलॉंग कर दियाने, cereals दे बिच असी अनाज बाली फसला आम तोरते गिंदे सी, ते pulses दे बिच आसी डालानू गिंदे हा, जड़ी है, cereals ने इना बिच लार्ज मात्रा बिच जा लार्ज कौंटिल्टी बिच कार्वोहाइडेट्स पाई जड़ी है, जड़ी है, पल्सिज ने एह प्रोटीन जि क्यां आप टेक्नीक्स बाती हैं, क्रॉपिंग सिस्टम किया, क्रॉपिंग प्टर्न किया, इस सब कि आज दे आज आसी विशेवीचे आसी जड़ा हो पड़ेआ। इस तो बाद आसी विदार्थियों जे गाल करिए आज जासी जो भी तो अड़ना डिसकस किता उस विच आसी कि पार्थ दी अर्थ विवस्ता विच एग्रिकल्चर दा की रोल है क्रॉप की हुंदिया ने क्रॉपिंग पैटरन की है मॉडरन आते ट्रेडिशनल अग्रिकल्चर प्रैक्टिसीज की है और्गनिक आते केमिकल फर्टलाइजर की ने ठीक है उस तो बाद जडिया वक वक तरा दिया अग्रिकल्चर फसलाने जा क्रॉप्स ने ओ केडिया ने ते न्यूटिशन वैलियू की है फसलान दी पौदेनी चुछ ने लोड क्यों पेंदी जैसी गल करी है पार्ट दे विच दो ती हाइजन संख्या जडिया ओ एग्रिकल्चर ते बेस है क्यों क्योंकि जने भी इंडस्ट्री एरिया जो भी इंडस्ट्री आज देख देयां उस तो उचला रा मटेरियल है और सारा कितों मिल रहा है सारा एग्रिकल्चर तो मिल रहा है इस तो बार जड़े अलगले तरह दे क्रॉपिंग पैटरन है ओ किस तरह काम कर रहे है ताकि मिटी दी जाओ शक्ती बढ़ी रहे जड़े जड़े कुदरती संसादन है जड़े मिटी पानी आदिदी वर्तों कर देहां तो एक असी लफ् क्या सकते हैं कि असी खेती करनी है modern techniques भी यूज़ करनी है खुदरती संसादन भी यूज़ करने है पर इस तरीके ना यूज़ करने है कि आनवले समय बीच उनादा कोई नुकसान ना होए जिमें तरनु पता है कि असी आप जड़ा आम तोरते जड़ा सब तो ज़्यादा कुद्धी संसादन आसी वर्त रहे है वहाँ पानी पानी नुँँ असी संभाल के बड़े ही त्यान देनाल बड़े ही बचावद देनाल उसनु वर्त ना है ए चीज़ना आसी तरनाल डिसक जड़ियां फसल नुँ बीजन तो लाया के हार्वेस्टिंग तक स्टोरेज तक फिर पोस्ट हार्वेस्टिंग दे बच जड़ियां चीज़ां आसी वर्त दे हां फैक्ट्रीज दे बच ओ सारी तरनाल डिसकस के कियां प्रडिशनल अग्रिकल्चर बच असी पड़े है कि क अग्रान वदिया मिशिनरी वदिया खादा वदिया वीज नू जूज करके वद तो बद मुनाफ़ा जड़ा हो कमा रहा है इस तो बाद असी विद्यार्थियों और गनिक मिनियोर्स आते केमिकल फटलाइजर बरे जरियो जानकरी तो अड़नलो सांजी किती और गनिक मिनि पॉश्टिक तत्ता नों मिटी विचो खेच के पोदे दे उपरले हिस्से पजान दियाने फिर वकभ यण जड़िये बीच हुं दियाने जिमें कि फूड ग्रेंस हो गिया सीरिल सो गए डालां हो गीया एग्रिकल्चर दिमें हौटी कल्चर क्राप्स हो गिया बाइटेबल पर दिसक्रशन की ती फिर इना दी नूटिशन वेलियो की ए जड़ियां आसी फसलाओं गांदे ने इना पिस तरह पोस्टिक ताथ जड़ियों मिल देने असी उस चीज बारे जानकरी जड़िया थोड़ना सांजी की ती इस तोलाबा पर द्यार्थियों मेंनू अमीद है कि जड़ियों इस लेक्चर बीचे काफी अच्छी जानकरी जड़ियों मिली होएगी ते मैं तोनों एक को गल करना चाहूंगा कि जड़ियों मांदे बीच कोई भी कोश्टिंग है कोई भी तोड़ा डाउट है तूसी अपने टीचर जड़ियों स्कूला में पड़ा आरे ने और ना डिसकस कर सकते हो तो मिननों उमीद है कि ओ भी तो अड़े जड़े डाउट ने जो भी तो अड़े मांदे बीच कोश्टिंगे तो ठेंक यू स्टूडंस आते हैं आज नेक्स लेक्चर भी तो नों फेर मिलांगे